नमस्कार दोस्तों, मैं स्मित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों, पांच वर्षों के बाद किसी को भारत रत्न दिया जा रहा है। इस बार का भारत रत्न यानी वर्ष 2024 का भारत रत्न अनाउंस हो चुका है और ये दिया जाएगा कर्पूरी ठाकुर जी को। कर्पूरी ठाकुर ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं और एक नहीं दो बार के ये पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं। साथ ही साथ में ये पूर्व उप मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि इन्होंने क्या ऐसे बड़े बदलाव किए थे जिसकी वजह से भारत की राजनीति की दिशा और दशा दोनों बदल गई थी। तो चलिए एक एक करके शुरुआत करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर पीएम मोदी जी का ट्वीट है, I am delighted that the government of India has decided to confer the Bharat Ratna on the beacon of social justice the great Jannayak Karpoori Thakur ji. इनको जननायक भी कहा जाता था कर्पूरी ठाकुर जी को, और इनकी 2024 में है बर्थ सेंचुरी यानी कि सौवीं जयंती है इनकी। और सौवीं जयंती से एक दिन पहले, क्योंकि 24 जनवरी को इनका सौवां जयंती होता है और 24 जनवरी से एक दिन पहले यानी 23 जनवरी को राष्ट्रपति भवन की तरफ से अनाउंस किया जाता है कि कर्पूरी ठाकुर जी को इस बार दिया जाएगा मरणोपरांत भारत रत्न। तो 23 जनवरी को ये अनाउंस किया गया और जल्द ही ये दिया जाएगा। दोस्तों, कर्पूरी ठाकुर जी जो थे ये बैकवर्ड क्लासेस के उत्थान के लिए जाने जाते थे। इनके हितों के लिए ये हमेशा वकालत करते थे। दो बार के ये बिहार के मुख्यमंत्री रहे, 22 दिसंबर 1970 से 2 जून 1971 तक और 24 जून 1977 से 21 अप्रैल उन्नीस तक। इसके अलावा एक बार ये डिप्टी सीएम भी रहे थे। 1967 में 5 मार्च से लेकर के 31 जनवरी 1968 तक ये डिप्टी सीएम भी रहे थे। जब ये डिप्टी सीएम रहे थे तब इन्होंने अंग्रेजी की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया था। बिहार में अंग्रेजी का जो कंपलसरी होती थी उसको इन्होंने समाप्त किया था। इसके अलावा इन्होंने सबसे पहले पिछड़ा वर्ग को यानी ओबीसी जो होता है, अदर बैकवर्ड कास्ट जो होती है कैटेगरी, उसको आरक्षण सबसे पहले इन्होंने ही दिया था, जो कि ना सिर्फ बिहार में बल्कि पूरी देश की राजनीति में मिसाल बने और बहुत सारे राज्यों ने भी इस चीज को अपने अपने राज्यों में भी अडॉप्ट किया। यही वजह थी कि लोगों में ये जननायक के रूप में ये प्रसिद्ध हुए। सामाजिक न्याय का मसीहा भी इन्हें माना जाता है। इन्होंने मैट्रिक तक की शिक्षा को भी बिल्कुल फ्री कर दिया था। बिहार में उर्दू को इन्होंने दूसरी राजकीय भाषा का दर्जा भी दिया हुआ था। ये 24 जनवरी 1924 को पैदा हुए थे समस्तीपुर पितौंझिया में। अब कर्पूरी ग्राम के नाम से जाना जाता है, इन्हीं के नाम पर ये नाम पड़ा। उन्नीस सौ बावन में ये पहली बार विधानसभा में जीते और उसके बाद कभी ये चुनाव हारे ही नहीं। 1967 में ये डिप्टी सीएम बने और अंग्रेजी की अनिवार्यता को खत्म कर दिया। जैसा कि मैंने बताया कि दो बार ये मुख्यमंत्री भी रहे थे। ये कई पार्टियों में ये आ, काम कर चुके थे, मतलब कई पार्टियों से टाई अप भी रहा था इनका समय समय पर। जब ये मुख्यमंत्री बने तो बिहार के ये पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री बने थे, यानी बिहार में पहली बार कोई ऐसा मुख्यमंत्री बना था जो कांग्रेस पार्टी से नहीं था। और तो और एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है, ये बताया जाता है कि 1940 तक इनके गांव से सिर्फ पांच लोग ही मैट्रिक पास हुए थे, उनमें से एक ये भी थे। इनके गांव से दोस्तों 1904 में अगर बात करें तो सिर्फ एक ही व्यक्ति मैट्रिक पास था। 1934 आते आते केवल दो और 1940 आते आते केवल पांच लोग ही मैट्रिक पास हुआ करते थे और उनमें पांच में से ये थे। यानी अपने गांव में टॉप फाइव में ये एक थे और ऑस्ट्रिया जाने वाले डेलीगेशन में भी ये चुने गए थे, लेकिन इनके पास कोट था नहीं। कोट इन्होंने एक दोस्त से मांगा और उसके बाद वो कोट भी फटा ही था। फिलहाल वो फटे कोट पहन करके चले गए थे और वहां युगोस्लाविया के मार्शल टीटो ने इन्हें एक कोट गिफ्ट किया था जब उन्होंने देखा कि इनका कोट फटा हुआ है। तो ये इनकी कुछ इंटरेस्टिंग बात रही। फिलहाल अब हम लोग बात करेंगे भारत रत्न की। तो देखो, भारत रत्न जो होता है भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान होता है, हाईएस्ट सिविलियन award होता है। ये कला, साहित्य और विज्ञान के क्षेत्र में असाधारण सेवा के लिए दिया जाता है और अभी तक खेल के क्षेत्र में असाधारण सेवा के लिए एक खिलाड़ी को दिया गया है, वो है सचिन तेंदुलकर। सचिन तेंदुलकर ही सबसे कम उम्र के भी विजेता बने थे। 2014 में इन्हें सम्मानित किया गया था। भारत रत्न के तौर पर दोस्तों एक ताम्र का पदक दिया जाता है जो कुछ इस प्रकार से होता है, पीपल के पत्ते का आकार का होता है और प्लेटिनम का चमकता हुआ सूर्य इसमें बना हुआ होता है। इसके नीचे चांदी से भारत रत्न लिखा होता है। भारत रत्न पाने वालों को दोस्तों बहुत सारी सुविधाएं मिलती हैं और ये सुविधाओं को लेकर के इन सब पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, आप इस आई बटन पर क्लिक करके उसे देख सकते हैं। फिलहाल भारत रत्न की शुरुआत 1954 से हुई थी। अभी तक 48 प्लस एक इनको भी अगर ले लिया जाए कर्पूरी ठाकुर को, तो टोटल उनचास व्यक्तियों को सम्मानित किया जा चुका है। सबसे पहले सी राजगोपालाचारी, सी वी रमन और एस राधाकृष्णन जी को पुरस्कृत किया गया था और खिलाड़ियों में सिर्फ सचिन तेंदुलकर ये award पा चुके हैं। अच्छा, विदेशी मूल के तीन लोगों को ये award मिल चुका है, जैसे मदर टेरेसा, खान अब्दुल गफ्फार खान और नेल्सन मंडेला। ये तीन विदेशी थे, विदेशी मूल के थे, जिनको यहाँ पर भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। 8 अगस्त 2019 को भारत के पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी को सम्मानित किया गया था भारत रत्न से और अभी तक के पांच राष्ट्रपतियों को यह सम्मान से सम्मानित किया गया जा चुका है, जिसमें एक डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी भी शामिल हैं। सुभाष चंद्र बोस से रिलेटेड एक कंट्रोवर्सी थी। सुभाष चंद्र बोस जी को मरणोपरांत भारत रत्न देने का ऐलान किया गया था, लेकिन इनके परिवार वालों ने विरोध किया और मना कर दिया। उनका कहना यह था, जब इनकी मृत्यु स्पष्ट नहीं है तो फिर मरणोपरांत पुरस्कार कैसे दे रहे हो। तो इसी के बाद यह फैसला वापस ले लिया गया था। ऐसे ही मौलाना अबुल कलाम आजाद जी को एक बार पहले दिया जा रहा था, लेकिन उन्होंने उस टाइम पर रिसीव नहीं किया था। उन्होंने कहा कि ये जो पुरस्कार है इसके संस्थापक सदस्यों में मैं शामिल था, तो मैं कैसे ले सकता हूँ। तो इनको बाद में दिया गया। हालांकि नानाजी देशमुख, भूपेन हजारिका और कर्पूरी ठाकुर समेत 12 लोग को अब तक ये मरणोपरांत दिया जा चुका है। अब दो इंपॉर्टेंट फैक्ट और मैं बताऊंगा इस वीडियो से, उसके बाद इस वीडियो को समाप्त करेंगे हम लोग। देखो, सबसे पहले जो तीन थे वो इंपॉर्टेंट होते हैं और लास्ट के अभी जो दिए गए थे वो इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनको फटाफट से देख लो। जब उन्नीस सौ चौवन को इसकी शुरुआत हुई थी तो पहली ही बार में तीन लोगों को सम्मानित किया गया था। इसमें सी राजगोपालाचारी जी, सर्वपल्ली राधाकृष्णन और सी वी रमन जी शामिल थे। तो इन तीनों को उन्नीस सौ चौवन में सम्मानित किया गया था। और अगर लास्ट के तीन बात करें, लास्ट वाला जो award दिया गया था वो 2019 में दिया गया था, 2024 में अब देखो पांच वर्षों के बाद दिया जा रहा है।
तो 2019 में प्रणब मुखर्जी जी को दिया गया था, जो कि पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। भूपेन हजारिका को मिला था और नानाजी देशमुख को मिला था। और अब 2024 में मिला है कर्पूरी ठाकुर जी को, जो कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री थे और दो बार के मुख्यमंत्री थे। इनको मरणोपरांत ये award दिया गया। दोस्तों आपसे एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन बताइएगा कि पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी को भारत रत्न से कब सम्मानित किया गया था। ऐसे ही करंट अफेयर के सेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारी पुस्तक भी आई हुई है ब्रह्मास्त्र करंट अफेयर की, जिसमें हम लोग जनवरी से दिसंबर तक का बेहतरीन कंटेंट आपको ऑब्जेक्टिव प्लस डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ प्रोवाइड किए हुए हैं। चैप्टर बाय चैप्टर है ये, प्रश्नोत्तर माध्यम में है और इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसमें जो प्रश्नोत्तर हैं वो राज्यवार दिए गए हैं, तो इससे आपको पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा आसानी हो जाती है। और अमेजन पर ये पुस्तक अवेलेबल है, ऑफलाइन मोड में है, मतलब आप इसे अपने घर पर मंगवा सकते हो। ये पुस्तक बिल्कुल अपडेटेड है, जनवरी से दिसंबर तक का इसमें कंटेंट है पूरा, आप जाकर के ऑर्डर कर सकते हो। रिव्यूज वगैरह जाकर के देख सकते हो। फाइव आउट ऑफ फाइव स्टार की रेटिंग यहाँ पर चल रही है और जबरदस्त लोगों को पसंद आ रही है। आप जाकर ये रिव्यूज वगैरह जरूर चेक करना, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में छोड़ दूंगा। इसके अलावा अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए बहुत सारे कोर्सेज, बहुत सारे ई बुक्स और बहुत सारे फ्री मटेरियल भी अवेलेबल हैं, जैसे free PDF, free quizzes, free videos, study material, ये सभी अवेलेबल हैं आपके लिए mjt ऐप पर। गूगल प्ले स्टोर पर जाइए, mjt ऐप डाउनलोड कीजिए, वहां से इन चीजों का आप मुफ्त में फायदा उठाइए। इस वीडियो के पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर और व्हाट्सएप चैनल वगैरह पर शेयर कर दूंगा, आप जाकर के वहां से भी इसका एक्सेस प्राप्त कर सकेंगे। व्हाट्सएप चैनल का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ डेली वन लाइनर आपके लिए भेजा जाता है। Thank you so much video को यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो कैसी लगी है आप कमेंट करके जरूर बताइए हमें और इसे अपने साथियों के साथ शेयर कर दीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनने के बहुत बहुत चांसेस हैं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।